हेलो में दियर फ्रेंड्स माइम इस कमादीप सिंग निजर और आप देखें यूटूब मारा चैनल कमादीप सिंग निजर कैसी आप सबी लोग करने वाले हैं इंप्रॉपर इंटेग्रल का केस्टू वें इस इन्फानाइट तो आप उनको भी विजट करने वाले हैं तो जहां पर जो एक्जाम्पल है आज की वो है इसकी करने हैं तो जे करेगा हम क्याने क्या करना है सिंपल जहां पर इसको सौग करना है फाइंड करना है इंटेग्रेशन को जदी जह मारे पास फाइन आंसर देगी तो आंसर क्या करेगा अंसर नहीं इसकी करने का मिन पौण एक्षिस्ट करें तो जहां पर कोई भी क्या आपने चेक करने होती हैं इंटेग्रल की कंवर्जेंस उसे डरने कि कोई रूट नहीं सेम्पल हम भाहता है चैक करते हैं क्या आपकी प्यार इसकी समाहीं के सांस तो प्यास पर होनी चाहिए बहुत ती यह definition आपने करना कैसे जैसे के 1 ने हमने किया था तो by definition क्या होगा minus infinity सोई 0 तक 1 over e square plus v square x square into dx इसको हम लिख रहेंगे limit जहाँ पर minus infinity को आपने put कर दिना है t और where t की जो value को minus infinity को tend करती है बाकी हमने कुछ training करना simple जैसा जहाँ पर लिखा और ऐसे में लिख देना लग रही है देखने को तो जहाँ पर 1 over a square पर इस b square x square की integration आप कैसे कर से तो जहाँ पर हम मालूम है कि 1 over a square plus x square की integration होती है बहुती 1 over a tan inverse x over a तो इसको भी हम सेम करेंगे तो जहाँ पर आप b square को common ले सकते हैं बाहर तो जैसे common लेंगे तो हमारे पास e over b की whole square मिन जे पूरे का पूरा constant हो जाएगा और plus जहाँ पर x square मिन इसका coefficient 1 हमाने पास into dx तो अब हम जहाँ पर direct identity लगा सकते है 1 over a square plus x करेंगे तो उसका answer क्या आता है integration में 1 over a mean आपके पास यह 1 over b script to exit है तो जहाँ पर जो आपका वहाँ पर a होता था formula में तो उसको हमने replace किया a over b so 1 over a over b into tan inverse x over a over b and limits जो हमारे पास t से लेकर 0 तक अब क्या करना आपने simple जहाँ पर b से b cancel हो जाएगे बचेगा क्या a into b बचेगा हमारे पास अपर limit minus lower limit हमने set कर देनी है और जहाँ पर आपका b उपर आ चुका तो bx over a upper limit कितनी है जिरो पुट करेंगे और minus low limit t पुट करेंगे तो आपके पास ऐसा answer आजाएगा जहाँ पर limit t 10 into minus infinity और अपके 10 inverse 0 की value कितनी होती बेटा वो कितनी होती अपर आपको एक property मालम होगी कि हमारे पास sin और जो 10 अबर दोनों order function होती है means sin of minus theta को हम लिख सकते है minus sin theta और asian लिख सकते है 10 inverse minus theta को भी minus 10 inverse theta तो इसका जो minus बहर आजाएगा तो जहां पर 10 inverse infinity बेटा कब होता है 10 की value infinity pi over 2 पर होती है तो j minus or minus plus हो जाएगा जहां से answer pi by 2 है total answer आजाएगा आपके प्रस pi over 2 यह भी तो j एक बेटा क्या है यह finite number है means हमारे पास जो given integral था उसका answer कितना हारा finite है तो हम कह सकते हैं कि जह integral exist करता है जदी जह exist करता है means it is a convergent integral तो हमारे पास क्या हुआ the given integral convergence and converge to the point pi over 2 यह भी तो SM इसको solve गर सते बहुती असान बे में so second one आपके लिए एक example है home bar के minus infinite से लेकर जिरो तो इस पी the simple आपको मालूम है कि e x की integration के होती वो e x होती और e की पाबर e x की integration होती है e की पाबर e x over e तो जहां पर आप करेंगे तो आपको मैंने बता दे तो आप एक वस चेकल लेना तो एक example हम यहां पर case 2 मारा finish हो चुका इसकी exercise case आप पर related कर सकते हो और case 3 हम करेंगे जब हमारे पास दोनों के दोनों जहां पर क्या था माइनस इंफिंटी से लेकर इंफिंटी तो अब हम एक example उसकी भी ट्राइ करते हैं ठीक है बेटा तो बढ़े लिए चैनल के साथ प्यारी सी स्माइल के साथ वो नहीं जाने चाहिए वो नहीं जाने चाहिए आप कितने भी प्रेशर में क्यों ना हो चाहिए आपका जो आप डिप्रेशन में जीर हो तो मेंद नाके पूरी पूरी लाइफ डिप्रेस में चल रही है तो आप सरफ और सरफ अपनेser वह फ чувств होते हैं ज्मिस पास्ट में नहीं किया होता वह कारण हमारे पासा कुछ नहीं है टो काफी परेशानी में है love हमें लगता है कि हमारी एसे ही चलेगी नहीं जी मुट अमकर को पास्ट के गरन आज को मत हराख करना हम अपने आज को क्यों करते रहते हैं हम अपनी कोई feature नहीं होता जदि आप कल के बारे में सोचोंगे तो आप अपने आज को कभी नहीं जी पाऊंगे ना तो आपका कल कभी आएगा नहीं आप अपने आज को जी पाऊंगे तो सब कुछ बूल जाओ बीटा आप वीडियो देख रहे हैं आप मैच कर रहे हैं यो कुछ भी कर करें और आज आप करें और आपका एक गैप की लाइफ को जहां पर पुरी की पूरी एक्स्पेइन कर दोताए आ अप अपने क्रंट सेकिंड को कैसे यूज करते हो सुब देखे सब को सिरफ और सेटिंड का अपना मजा लीजे अनांद लीजे जो भी हो सब उसको स्माइल के करम करने में आज अश्चा कर दो, आप अपना बेस्ट दे दो अपने आज में, तो जो भी आपका कल होगा, वो दिखा जागा ऐसा होगा, बस अपने आज को जीना स्टाड कर दो, थेंक यू फूर अप एक एक जामपल और करते हैं उसके साथ, ठीक मरी यह नेक्स्ट एक्जा आपके साथ, माइनस इंफिनिटी से लेकर इंफिनिटी, 1 ओबर e की पावर x प्लस e की पावर माइनस x इंटू dx, तो जहाँ पर हमें इक डेफिनिशन मैंने आपको करवाई थी, पार वन में थे, उनसको भी आप देख लेना एक बाद, तो जहाँ पर हमें डेफिनिशन मान जिरो से लेकर इंफिनिटी तक, तो इसको दो पार्ट में ब्रेकर लेते हैं, यह तो है इसका जो basic fund आप इसको ऐसे भी कर सकते हैं, जदी आपका function जो है बो odd है और even ऐसा भी हम कर सकते हैं, तो जहाँ पर एक तो जहाँ है, जो definition लगा थे, लेकिन जो हम करने वाले वो क्या है, हमारे पास एक result होता है जहाँ पर, minus a से लेकर a, fx into dx को हम लिख सकते हैं, 2 into 0 से लेकर a तक, mean हम इनको, जैसे आप मालों कि आपका answer जो इसका answer आ रहा है, वो ही इसका रहा है, तो दोनों को add कर देंग, तो limit आप एक लगा सकते हो, 0 से लेकर infinity तक, तो वो कब हम इसको ल function है, महां दी हमारे पास 1 over x into minus x है, तो हमने जहां पर minus x कोड़ करना, x को phase करेंगे minus x के सा, तो क्या बनेगा आपके माले पास, जहां पर x का minus x बन जाएगा और जैसे करेंग, तो minus minus plus हो जाएगा, तो बनेगा कि ऑपकी पाबर x जहां पर आ जाएगा, और plus तो इसका रहा हमारा जो डिवन फंक्शन तो हम जहां दो पाट करने की पुचाहिए इसको डिरेक्ट लिखेंगे जहां पर और बार का हम लेकर मैंने डाला हो है डिरेक्ट किया लिखेंगे तो यह तो इसका लिखने का फंड है और एक्जांपल करेंगे जहां पर आपको सबसे पहले ऐसे लिख लेना अब इसको इसको अपर आजएगा तो बचेगा क्या हमारे पास क्या वढ़ेंगा टू इंटू जिरो से लिकर इंफिंटी और जिया जो निचे लिखन था हमारा जो उपरा चुक है एकी पापर एक्स और निचे क्या एंसमेल लिखने के वाद एकी पापर 2X प्लस 1 इंटू डी एक्स हो जाएगा अब हम सिंप्लिफिकेशन कर रहे हैं सौब ने कर रहें सको और 2, अब जहांपर हम definition लगाएगे because जह हमारा जो given example जो first case में transfer हो चुक है जब हमने B को infinity ले आथा infinity, in that case हम definition लगाते होते हैं कि हम infinity को T put करते थे और T को tending to infinity तो जहांपर हम same करेंगे जैसे infinity आके इसको because वेटा इसके marks होते है step by step तो इस step को मत बोलना हम definition के साथ ही करने वाले आप direct भी करने कोई फर्क नहीं पड़ेगा लेकिन ज़िए आपने full marks लेने हो और because जहांपर examiner का mindable exam के according भी set up हो सकता तो जहांपर आप प्लिस आपने जो easy beer तो उसके करना पर marks मत गवा लेना तो लिख देना कोई इसको difficulty नहीं है तो जहांपर हमारे पास क्या करना है infinity को t पूट करना और t tending to infinity है अब आप जहांपर द्यास देखना e x को ऐसे लिखा दिया है 1 को हमने आगे लिखे और plus जो आप करना जी जो 2 है पाबर इसको कैसे लिख सकते है e x की स्केर लिख सते because जहांपर ये भी पाबर ये भी तो दोनों multiply होके वो 2x ही बनेगा हमारे पास लेकिन इसको ऐसा क्यों लिखा जो हमारे पास e x over 1 plus e x की स्केर एक बात आपको मालूम होगे कि 1 over 1 plus x स्केर into dx की जो integration होती ही वो होती है tan inverse x उसका reason क्या होता है जहांपर x है x का derivative कितना होता हमारे पास 1 जदि आपके पास बेटा कोई भी जहांपर number है उसका derivative numerator में है और जहांपर 1 तो वो सीधे का सीधा किस में जाएगा tan inverse x में उसकी integration जाएगी अब इसे ध्यान से दीखना e x की पाबर कितने है 2 जहांपर है 1 अब e x का derivative कितना होता e x वो numerator में है तो इसका से direct किस में जाएगा tan inverse तो यहांपर x एक सारी तो हमारे पास क्या एगा tan inverse of e x तो इसकी direct integration हो जाएगी तो integration करने के बाद मारे पास क्या बनेगा tan inverse of e x और 0 से लेकर t अब आपने के अगलना simple upper limit minus lower limit तो जहांपर put करेंगे tan inverse e की पाबर t minus tan inverse e की पाबर 0 अब t क्या हमारा tan to infinity इसको पुट कर दो जहांपर e की पाबर infinity हो जाएगी और minus अब किसे भी number की पाबर 0 तो वो क्या होता है 1 होता है so tan inverse की आजाएगा 1 आजाएगा हमारे पास और पीटा एकी पाबर infinity again infinity होता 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 हमारे पास जहां से मिल जाएगा tan inverse infinity minus अब tan inverse की value 1 कब होती है pi by 4 पर में 45 डिगरी पर तो आपके पास आजाएगा 2 into tan inverse infinity minus pi by 4 बिचे जिकल to 2 और tan inverse infinity कब होता है pi by 2 पोल तो अभी दुनों को minus कीजी 90 minus 45 again 45 that is pi by 4 और cutting काने के पाफ आपके पास कितना आजाएगा जहां पर 2 times minus को multiply गरेंगे तो pi by 2 आजाएगा that is a finite answer तो इस example का answer जो हमने किया था starting तो इसका answer कितना है मारे पास finite आ रहे है तो इसको पास करके लिख दीजिए अपने नोट्स को complete करते लिए साथ साथ में और जो second example है minus infinity infinity 1 over 1 plus x कर उसको आप जे तो simple है इसका tan inverse आएगा जस्ट आपने limits पूट करने हो यहां पर check कर आएए आपना जो x square है बेटा जैसे आप minus x कोट करेंगे उसको अगन वह भी plus mean यह भी even function है सेम लाइन पर होगा तो इसका answer आपके पास पाई आएगा तो इसको आप as a homework कर लेना कि का तो आज हमारे पास यह दूनों example करने के साथ जो first exercise है आपकी improper integral की जिसमें हमनी definition के साथ convergence और divergence को check करना होता है तो इसके साथ आपकी first exercise complete हो जाएगी example almost done है तो आप इनको देकर और example काफी अशे बेसे कर सकते हैं तो next one करने वाए है जो हमारे पास कुछ definitions है next exercise के लिए जो की इससे भी important है from the point of view of your examination तो बनी रही चैनल के साथ and thank you for watching this video and don't forget to subscribe and share this with your friends and thank you God bless you